और चलिए अब बात करते हैं जयपुर एयरपोर्ट के एक नए कीर्तिमान की। वित्तीय वर्ष 2018-19 में जयपुर एयरपोर्ट पर यात्रियों की संख्या करीब 55 लाख रही और ऐसा पहली बार हुआ है जब जयपुर एयरपोर्ट से हवाई यात्रियों का आंकड़ा 50 लाख के पार कर गया। वित्तीय वर्ष 2018-19 में पिछले सत्र के मुकाबले 7 लाख से ज्यादा यात्रियों ने हवाई सफर किया। रिपोर्ट देखिए।
पर्यटन के क्षेत्र में जयपुर का बड़ा नाम है। वहीं अब जयपुर एयरपोर्ट पर भी यात्री सुविधाओं और विमानों के संचालन के लिए नई सुविधाएँ जुड़ रही हैं। ऐसे में घरेलू और इंटरनेशनल एयरलाइंस फ्लाइट शुरू करने के लिए आगे आ रही हैं। इसी का नतीजा है कि जयपुर एयरपोर्ट पर हर साल औसतन सात से नौ लाख यात्रियों का आवागमन बढ़ रहा है। वित्तीय वर्ष 2018-19 में यात्रियों की संख्या चौवन लाख चौरासी हजार हो गई। वित्त वर्ष 2018-19 में जयपुर एयरपोर्ट से चौवन लाख चौरासी हजार यात्रियों ने सफर किया। पहले के सत्र की तुलना में सात लाख सत्ताईस हजार ज्यादा यात्री भार रहा। जयपुर एयरपोर्ट से इस वर्ष छियालीस हजार दो सौ नौ विमानों का मूवमेंट हुआ। प्रतिदिन औसतन तिरसठ फ्लाइट्स का संचालन हुआ, जबकि पिछले सत्र में बयालीस हजार दो सौ नवासी विमानों का मूवमेंट रहा था। वहीं प्रतिदिन अट्ठावन फ्लाइट्स का मूवमेंट रहा था। हालाँकि इस बार यात्री भार में बढ़ोतरी अपेक्षाकृत अच्छी नहीं रही है। पिछले वित्त वर्ष में जहाँ यात्री भार में 9.52 लाख यात्रियों की बढ़ोतरी हुई थी, यानी इस बार यात्री भार गिरा है। इसके पीछे कुछ शहरों की फ्लाइट्स का बंद होना और कई अन्य शहरों के लिए फ्लाइट संचालन कम होना भी कारण रहा। अंतिम तीन माह में यात्री भार और विमानों का मूवमेंट भी कम रहा। साथ ही बार-बार रनवे बंद करने के लिए लगाए गए नोटम का भी असर दिखा। दरअसल जम्मू की एकमात्र फ्लाइट पिछले साल अक्टूबर 2018 में बंद हुई। बैंकॉक की थाई स्माइल की फ्लाइट इसी साल मार्च में बंद हुई और लखनऊ, वाराणसी, उदयपुर, चेन्नई की कनेक्टिविटी भी कम हुई है। वहीं यात्री भार का लेखा जोखा देखें तो साल 2014-15 में 22.04 लाख यात्री, साल 2015-16 में उनतीस दशमलव शून्य तीन लाख यात्री, वर्ष 2016-17 में अड़तीस दशमलव शून्य पांच लाख यात्री, साल 2017-18 में सैंतालीस दशमलव पाँच सात लाख यात्री और साल 2018-19 में चौवन दशमलव आठ चार लाख यात्री भार रहा। उधर जयपुर एयरपोर्ट पर यात्रियों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, उसी अनुपात में यात्रियों के लिए समस्याएँ भी बढ़ती जा रही है। ऐसे में जयपुर एयरपोर्ट पर सुविधाओं को बरकरार रखना भी एक बड़ी चुनौती है। Kashiram Chaudhary, first India news, Jaipur.